लास्ट एपिसोड में देखे थे दोयुगन और हेगम के पार्टनर को मार देते हैं एंड उस एक्सीडेंट में सिर्फ हेगम बचती है। सेओल उसे पूछताछ करता है कि सिर्फ तुम ही क्यों बची, तुमने ही बोली थी ना दोयुगन को लेके जाना रात में। वो बोलती ही रहती है। तभी सेओल बोलता है तुम्हारा फादर कंगाल हो गया है ना, तब से तुम अपनी सैलरी से उनका उधार चुका रही हो ना, बहुत झेलना पड़ता होगा, शायद इसलिए कुछ बुरा करने का भी सोची होगी। हेगम भड़क जाती है और बोलती है तुमसे पूछताछ करवाने से अच्छा हेडक्वार्टर से करवा लूँ। तभी सोयल बोलता है ऐसा बाकी लोग सोच रहे हैं, इसलिए अभी से मेरे पे भरोसा करो बस। फिर दिखाता है आई कैंडी नाम की कंपनी जहां कैंडी बन रहा है। फिर वो लोग उस रंग बिरंग कैंडी में से वाइट कैंडी निकालते हैं एंड उसको मिक्सर में पीस के पाउडर बनाते हैं और वो बन जाता है पुपिल ड्रग। फिर ड्रग लीडर उसको मैरी बोलते हैं, वो ऑफिस में जाती है। उधर वो एक बोलता रहता है कि जब मैं सुबह उठा देखा तभी सारे ड्रग गायब हो गया था। एंड्रियो बोलता है हमारा आदमी नहीं चोरी कर सकता है, शायद दोयुगन के मौत से रिलेटेड है, ऐसे तो हम पे उसकी मौत का भी इल्ज़ाम लगा देंगे, मतलब ये लोग ने नहीं मरवाए हैं दोयुगन को। फिर वो बोलती है मार्केट से ड्रग निकाल दो, फिर अगर कोई बेचेगा मतलब वही चोरी किया है। वहाँ वो लोग केस को देखते रहते हैं। जेसन बोलता है कैसे मालूम पड़ा होगा वो लोग को। तभी के बोलता मत पूछो इसे, कुछ भी नहीं मालूम है। सोहेल बोलता है कैसे मालूम होगा, अभी तो केस शुरू किए हैं। जेसन देखता रहता है और बोलता है मैं तो अपने से बात कर रहा हूँ। सोहेल बोलता है हाँ ठीक है, बट समझ नहीं आ रहा है दोयुगन को लेके जाना ये तो सीक्रेट था, फिर कैसे मालूम पड़ा। नारकोटिक्स डिपार्टमेंट वाले पे ही शक हो रहा है। होंगजू से भी पहले पूछताछ हुआ था, रिश्वत लिया था ड्रग वालों से। होंगजू जो रहता है वो हेगम का पार्टनर रहता है। फिर जेसन बोलता है उस पर नज़र रखना होगा। फिर सोयल को बोलता है कि तुम तो बड़े लगन से काम कर रहे हो, अच्छा लग रहा है देख के। कैसे मीटिंग में भी सबके सामने बोले थे ना मैं हेगम का केस लड़ूंगा, वाह प्यार की ताकत। सोयल के को देख के बोलता है प्यार। फिर देखता है कि गाड़ी के कैमरे से वो लड़के की फ़ोटो जो गाड़ी के सामने आया था उसका फेस नहीं दिखता है। के उसकी फ़ोटो लेता है और जाता है। फिर के बताता है कि इस लड़के ने जो ब्रेसलेट पहना है वो पहचाना लग रहा है, देखो वहाँ पे सब लोग वही ब्रेसलेट पहने रहते हैं एंड वो ब्रेसलेट रहता है वही क्लब का। वहाँ का मैनेजर बोलता है बहुत मन था मिलने का, जब से सब खराब करके गए हो। सेवल बोलता है कि रिश्वत की बुक वापस दे दिया हूँ ना, ये बैंड तुम्हारे क्लब का है ना, मुझे पेमेंट का स्टेटमेंट चाहिए उस दिन का। बट वो मना कर देता है। पीछे से के बोलता है लगता है फिर मार खाएगा, क्या बोलता है मारू क्या। सेल बोलता है कि क्या करूँ जिसे खुश हो जाओगे। वो बोलता है उस दिन पंच मारे थे ना, फिर आस्तीन चढ़ाता रहता है। पीछे से के बोलता है कि मारू कि नहीं, सेल बोलता है मारो। तभी मैनेजर उसको पंच मारता है। सेल के पे गुस्सा करता रहता है कि जानबूझ के किए हो ना।
तभी पीछे से हेगम आती है तो के उसके पीछे छुप जाता है। सेयोल उसे जरा सा टेढ़ा बात करता है तो के उसे फिर से टपली मारता है और बोलता है तमीज से बात करो। हेगम बोलती है कि इस लिस्ट में से 20 से 30 उम्र के लोगों को छानबीन करना पड़ेगा, बोल के चली जाती है। के उसे दर्द भरी आंखों से देख रहा होता है। फिर के सबका हाथ वैसे ही रख के चेक करता है कि फोटो से मैच हो रहा है कि नहीं। हेगम बोलती है ऐसे चेक करोगे। फिर वो लोग खाने जाते हैं। के हेगम को देखता ही रहता है, फिर देखता है कि उसका पानी खत्म हो गया तो फटाक से जाके भरता है। हेगम सोयल को बोलती है कि स्प्लिट पर्सनालिटी है क्या, कभी ऐसा करते हो कभी वैसा करते हो, अभी भी प्यार करते हो क्या? के बोलता है हाँ। सोयल बोलता है ऐसा कुछ नहीं है। हेगम बोलती है सही रहो, कंफ्यूज मत करो। फिर फिर वो लोग को वो लड़का मिल जाता है, उसे पूछते हैं वहाँ क्या हुआ था, बट वो बोलता है मुझे कुछ नहीं मालूम, बोल के जाता रहता है। तभी के उसका कॉलर पकड़ के बोलता है दूसरों के बारे में सोचो ज़रा। हेगम सोयल को रोकती है, वो भाग जाता है। फिर सोयल डॉक्टर के पास जाके बोलता है कि इलाज करो जल्दी। के डॉक्टर को बोलता है क्या सोयल को हटा नहीं सकते मेरे बदले? सोयल बोलता है शर्म नहीं आ रही है क्या? और दोनों लड़ते रहते हैं। सोयल के को बोलता है कि कुछ मत करो नहीं तो हेगम और जेसन को पता चल जाएगा और मुझे निकाल देंगे, चले क्यों नहीं जाते हो? के बोलता है मैं बोला ना अगर हेगम को बचा लोगे तो मैं चला जाऊंगा। तभी डॉक्टर बोलता है के खुद से चले जाएगा ऐसा शायद नहीं हो सकता। सोयल उससे लड़ता रहता है कि झूठ बोले ना तुमने मुझे। फिर डॉक्टर लोगों को शांत करवाता है। फिर सोयल को उसके बचपन के बारे में पूछता है कि स्प्लिट पर्सनालिटी हो सकता है बचपन की कोई हादसा की वजह से हुआ हो। के बोलता है मुझे नहीं इलाज कराना। ये देख के सोयल बोलता है कि शुरू करते हैं अभी के अभी। के भड़क के बोलता है मैंने नहीं बोला ना, और चला जाता है। सोयल बोलता है ज़रूर कुछ ये जानता है। फिर डॉक्टर को बोलता है कि हिप्नोटाइज करो मुझे। डॉक्टर उसे हिप्नोटाइज करता है। फिर सोयल खुद को ये जगह पाता है जहाँ बहुत सारे कमरे होते हैं। फिर अचानक से उसका सर दुखता है। फिर देखता है कि वो भाग रहा है। फिर यहाँ आँख खुल जाती है। वो जाता रहता है। तभी जेसन कॉल करके बताता है होंगजू के बारे में जो हेगम का पार्टनर रहता है। वो बताता है कि होंगजू का रिकॉर्ड चेक किया हूँ, मुझे नहीं लगता दोयुगन को मारने में इसका हाथ होगा। फिर पूरा नारकोटिक्स डिपार्टमेंट वो जो पुलिस वाला मर गया था उसके फ्यूनरल पे जाते हैं। फिर होंगजू कैप्टन को बोलता है कि मेरा पीछा कर रहे हैं ये लोग। कैप्टन बोलता है संभल के रहो और कुछ मत करो। अगले दिन सोयल ऑफिस में आराम से सोया रहता है। तभी किंगटे आके बोलता है मैं आपकी टीम में आ गया हूँ। सोयल शॉक और कंफ्यूज रहता है, बट के किंगटे को देख के बहुत खुश रहता है। हेगम सोयल को कॉल करके केस के बारे में पूछती है। फिर अपने घर के बाहर पुलिस देखती है। वहाँ जल्दी से सोयल भी पहुँचता है। वहाँ का पुलिस बताता है कि घर में से ड्रग मिला है। हेगम बोलती रहती है मेरा नहीं है, कोई मुझे फंसा रहा है। सोयल बोलता है कि मालूम है मुझे, बट वारंट इशू हो गया है। फिर उसे हथकड़ी लगाता है। फिर पुलिस स्टेशन में उससे पूछताछ करता है। हेगम बोलती है मुझे टारगेट कर रहे हैं, पहले बस में जिंदा छोड़ दिए, अब ड्रग के मामले में फंसा रहे हैं। सोयल बोलता है हो सकता है दोयुगन के ड्रग रिंग वाले तुम्हें गद्दार बनाने की सोच रहे हो। हेगम बोलती है कि थोड़ा टाइम देते हैं, मेरा कैप्टन ज़रूर कुछ करेगा। सोयल भड़क जाता है कि अब तक तो कुछ नहीं किया, अब क्या करेगा। वहाँ कैप्टन एक गोडाउन में जाके होंगजू को मारता है और बोलता है मना किया था ना कुछ करने से।
फिर पता चलता है जो दोयुगन पे जेल पे हमला करवाया था वो ड्रग लीडर नहीं, कैप्टन रहता है। कैप्टन उसके बाद दोयुगन को बोलता है कि सारी इन्फॉर्मेशन ड्रग के बारे में देने तो ही उसे बचाएगा। फिर उसके बाद उसने ही गाड़ी का एक्सीडेंट करवाया और सबको मार के बस हेगम को छोड़ दिया था। ये लोग ही ड्रग लीडर का ड्रग चोरी करके बेचते थे। दोयुगन को मारने वाला भी वहाँ पहुँचता है, उसको टॉम बोलते हैं। कैप्टन उसे बोलता है कि जल्दी से ड्रग बेच दो। फिर कैप्टन पुलिस स्टेशन में सोयल से मिलता है। सोयल बोलता है कि छानबीन करने पे मुझे ऐसा लग रहा है कि हेगम को बलि का बकरा बना के कुछ अलग ही चल रहा है और मैं वो पता करके ही रहूँगा। फिर सोयल वो बस के सामने वाले लड़के से जाके मिलता है, उसे पूछताछ करता ही रहता है। तभी केंगटे कॉल करके बोलता है कि सीसीटीवी में एक एंबुलेंस गाड़ी दिखी है जो सीन पे पहले पहुंची थी। सेयल उस लड़के से पूछता है कि क्या कोई एंबुलेंस गाड़ी आई थी? वो डर डर के बताता है कि टॉम सबको मारने के बाद इसको धमकी देता है और एंबुलेंस में चला जाता है। फिर सेयल केंगटे को बोलता है कि एंबुलेंस ढूंढने। वहाँ टॉम ड्रग लेके एक को बेचने जाता है, बट वो एंड्रियो निकलता है। वो उसको बहुत मारता है। तभी पीछे से कैप्टन उस पर गन तानता है। फिर कैप्टन वो लोग का ही ड्रग वो लोग को बेचता है, बट मैरी डील करने से मना कर देती है। तो कैप्टन बोलता है मैं तुम्हारे बहुत काम आ सकता हूँ। मैरी बोलती है तुम पे भरोसा कैसे करूँ? वहाँ सोयल लोग एम्बुलेंस का पीछा करके जंकयार्ड पहुँचते हैं। वहाँ का एक आदमी बोलता है कि कोई यहाँ छोड़ के भाग गया है। सोयल बोलता है कैमरा भी नहीं है इधर। तो कैंगटे बोलता है यहाँ दूसरे कार के डैश के मतलब कैमरा होगा ना? वो आदमी बोलता है हाँ होगा। सोयल कैंगटे की तारीफ करता है, जेसन जेलस फील करता रहता है। फिर वो लोग को टॉम डैश कैम में दिख जाता है, बट पता नहीं चल पाता है कि किधर मिलेगा वो। फिर कैंगटे बोलता है कि मैंने चेक किया हूँ, मालूम पड़ा है मुझे जो ट्रक ने ठोका था उसका ड्राइवर और टॉम दोनों एक ही स्कूल जाते थे। फिर से सेयल उसकी तारीफ करता है एंड फिर से जेसन का मुंह छोटा बन जाता है जेलस के मारे। सेल बाहर जाता है, देखता है कि वो अपनी कार निकाल नहीं सकता। तभी के बाइक लेके एंट्री मारता है। सेल उसे हेलमेट लेके बाइक चलाता है। फिर वो लोग जंकयार्ड पहुंचते हैं। वहां जाके देखते हैं कि वही पपिल ट्रक रखा है। तभी टॉम अपने गैंग के साथ पहुंचता है। फिर वो लोग फाइटिंग करते हैं। के एंड सेल सबकी धुलाई कर देते हैं। तभी टॉम सेल को इंजेक्शन देता है, सेल बेहोश हो जाता है। टॉम कैप्टन को कॉल करके भी बुला लेता है। सेल होश में आके देखता है कि उसको बांधे हुए हैं एंड सामने से पूरा नारकोटिक्स डिपार्टमेंट आ रहा है कैप्टन के साथ। टॉम बोलता है कि मैंने अच्छा किया ना। तभी होंगजू उसे मारने ही जाता है, कैप्टन उस पर ही गोली चलाता है, क्योंकि मैरी ने उसको बोली थी कि तभी भरोसा करूंगी जब तुम उसको मार दोगे जिसने यहाँ घुस के ड्रग चोरी किया है। यहाँ कैप्टन टॉम को बोलता है गोली चलाओ अगर जिंदा रहना है तो, तो वो चला देता है होंगजू पे, होंगजू मर जाता है एंड ये सब देख के सेओल की फट जाती है। फिर कैप्टन सेओल को एक लात मारता है और, और उस पर गन तानता है। सेओल बोलता है कि मेरी बात सुनो। कैप्टन उसका टेप खोलता है मुंह का। सेल बोलता है दोयुगन को टॉम ने मारा और उसका साथ होंगजू ने दिया, दोनों लड़ रहे थे, उसमें होंगजू मर गया। टॉम को अरेस्ट कर लूंगा, अच्छा प्लान है ना, कोई तुम्हें पूछताछ नहीं करेगा और अगर अभी मुझे मार दोगे तो मेरी टीम चुप नहीं बैठेगी। कैप्टन उसकी बात मान लेता है और उसे खोल देता है।
कैप्टन उसे ड्रग के इंजेक्शन पे फिंगरप्रिंट डालने बोलता है और उसे बोलता है कि एक घंटा पहले तुम्हारे भाई के अकाउंट में पैसा भेजा हूँ, इसलिए अगर यहाँ से निकलने के बाद दिमाग चेंज हुआ तुम्हारा तो ये ड्रग इंजेक्शन और अचानक से आए हुए पैसे काफ़ी है तुम्हें फंसाने के लिए। फिर टॉम के हाथ में गोली भी मारता है दिखावे के लिए। सारी पुलिस लोग वहां पहुंचते हैं। फिर सियोल अपनी टीम को सब बताता है एंड ये केस क्लोज हो जाता है। फिर के आके सियोल को बोलता है कैप्टन को क्यों नहीं अरेस्ट कर रहे हैं? सियोल बोलता है कि जब आना चाहिए तब तो नहीं आए, अब क्यों बोल रहे हो? दोनों एक दूसरे से लड़ते रहते हैं। फिर सेओल हेगम से जाके मिलता है और उसे सब बताता है होंगजू के बारे में। हेगम बोलती कि हो सकता है होंगजू ने ही मिनसू को मरवाया हो। फिर सेओल मिनसू का केस अच्छे से देखता रहता है। फिर बोलता है अगर कैप्टन का स्टेटमेंट देखेंगे जो उसने दिया था उसी हिसाब से मिनसू पहले मारा, बट फोटो देख के उसे कंफ्यूज होता है। तो सीन पे जाके उल्टा सोचने की कोशिश करता है कि पहले मिनसू को मारने वाला मरा होगा, फिर मिनसू ऊपर कैप्टन को देखा होगा और कैप्टन ने ही मिनसू को धक्का मार के मारा होगा, फिर खुद को ही मार के घायल किया होगा। अब सेओल को सारी बातें समझने लगती हैं कि मैंने जो कैप्टन पे इल्ज़ाम लगाया था वो सब सही था मतलब। तभी के आके बोलता है तो क्या कर लोगे? सेओल बोलता है कि मिनसू के केस से कैप्टन को पकड़ सकते हैं। फिर के को बोलता है कि तुम ही मेरा साथ दोगे, कैप्टन थोड़ा साइको है इसलिए जेसन लो को नहीं ले सकता। के बोलता है हम दोनों? वो खुश होके हाथ बढ़ाता है, सेओल उसका हाथ थाम लेता है एंड यही एपिसोड खत्म हो जाता है।
नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। Bye, take care.